Friends, welcome to our ParasCoaching channel. Today we are going to discuss some question. हमने पिछली वीडियो में सेट टॉपिक डिस्कस किया था, उसका मीनिंग और रिप्रेजेंटेशन, डेफिनेशन। तो आज हम उसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करेंगे and some Types Of Sets. सबसे पहले हम पिछले वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। हमें यहाँ पे लिखा हुआ है write the solution set of the equation x square minus x minus two is equals to zero in roster form. हमने क्या करना है, जो हमें इक्वेशन गिवन है इसको सॉल्व करके रोस्टर फॉर्म में इसके सोल्यूशन, सोल्यूशन मतलब आपने एक्स की वैल्यूज फाइंड करनी है। आपने फ्रेंड्स टेंथ में किया होगा, आप इसको किसी भी मेथड से, चाहे फैक्टराइजेशन मेथड, डिस्क्रिमिनेंट मेथड से इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। जैसे हम निकालने जा रहे हैं x square x minus two is equal to zero, हम इसके फैक्टर इस टाइप भी बना सकते हैं। तो मैंने ये फैक्टर बना लिए। अब इस इन दोनों में से एक्स कॉमन आ जाएगा, एक्स माइनस वन, इन दोनों में से टू कॉमन आएगा, यहाँ पे x minus one is equal to zero, so x plus two x minus one is equal to zero. X minus one हमने कॉमन निकाल लिया, यहाँ पे एक्स रह गया प्लस टू रह गया, यहाँ पे हमने लिख लिया। तो हमारे पास यहाँ से क्या आएगा, इधर x plus two is equals to zero और एक्स माइनस वन, मतलब एक्स की वैल्यू हमारे पास कौन सी आ गई, माइनस टू एंड वन। हमने क्या करना है, इसको क्या है रोस्टर फॉर्म में लिखना है। मैंने आपको बताया था रोस्टर फॉर्म में लिखने के लिए आपको बस ब्रेसेस में क्या करना होता है, एक ब्रैकेट में इसके एंट्रीज पुट करनी होती है। हमने इसे रोस्टर फॉर्म में क्या है, ब्रेसेस में इसकी वैल्यू को पुट कर दिया, तो ये हमारा रिक्वायर्ड सोल्यूशन सेट क्या है, तैयार हो चुका है। नेक्स्ट हमारा question, match each of the set on the left in the roster form. Left पे हमारा क्या है, रोस्टर फॉर्म है। रोस्टर फॉर्म मीनिंग हमें ये क्या गिवन है, जो एंट्रीज ओनली क्या है ब्रेसेस में गिवन है। और राइट साइड पे हमें सेट बिल्डर का फॉर्म है। सेट बिल्डर फॉर्म क्या होता है, जो हमें वर्बली में डिस्क्राइब किया होता है, मतलब वहाँ पे कुछ सेंटेंस कुछ भी दे सकते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, सेट बिल्डर फॉर्म बोलते हैं। हम, हमने इन्हें क्या करना है, मैच करना है। देखिए सबसे पहले यहाँ पे गिवन है P R I N C A L, मतलब कुछ हमें लेटर के साथ रिलेटेड दिए हुए हैं। तो अब आपने यहाँ पे देखना है अपनी राइट साइड पे ये किसके साथ मैच कर रहा है। First x is a positive integer divisor of eighteen, no ये कोई इंटीजर नहीं है, it's letters. X integer not, it's not integer. Again x is integer not. X is a letter of the word P R I N C I P. हाँ, अगर हम इसका सेट बनाएंगे तो यह सेट हमारा क्या बनेगा, पहले पी आएगा, then are आएगा, फिर आई, फिर एन, फिर सी। आई रिपीट हो रहा है, रिपीटेड हमने नहीं लिखना होता सेट में। नेक्स्ट क्या है, ए एल, ए एल लिख दिया। तो हम क्या करेंगे, इसको इसके साथ क्या कर देंगे, मैच कर देंगे।
अब नेक्स्ट फ्रेंड जीरो, जीरो देखना आपका किसका आ रहा है। सबसे पहले मैं इसको सॉल्व कर लूँ, ये यहाँ पे लिखा हुआ है मेरा बी पार्ट, बी पार्ट को लिख रही हूँ x square minus nine is equal to zero, मतलब x square is equal to nine. हमें पता है स्क्वायर हटा के आपने ऑलवेज क्या है पॉजिटिव नेगेटिव दोनों टर्म्स लेनी होती है, तो प्लस माइनस थ्री आ जाएगा। अगर हम इसको रिक्वायर्ड सेट बनाए, set build sorry roster form में, तो ये हमारा क्या बनेगा minus three comma three. It means इसको आप यहाँ पे से देखिए ये किसके साथ मैच हो रहा है, ये तो हमारा जो ये बी पार्ट है इसके साथ मैच हो चुका है, तो मैंने क्या है इसके साथ इसको मैच करवा दिया है। अब नेक्स्ट आपने देखना है कि यहाँ पे लिखा है x is an integer, x plus one is equal to one, तो मैं सी पार्ट भी सोल्व कर लेती हूँ। सी पार्ट मैंने ये उठा लिया x plus one is equal to one, one उधर जाके माइनस का x is equal to zero, it mean set में ओनली क्या है जीरो आएगा। तो ये इंटीजर भी है, it mean ये सेटिस्फाई कर रहा है, इंटीजर भी है और x is equal to zero, it mean ये किसके साथ मैच कर जाएगा, इसके साथ, तो हम इसके साथ इसको मैच करवा देते हैं। जो हमारा लास्ट में बच गया क्या लिखा हुआ है, एक्स कोई पॉजिटिव इंटीजर है and is a divisor of eighteen. Eighteen के डिवाइजर लिखने हैं, मतलब एटीन किन किन के साथ डिवाइड हो सकता है, तो यहाँ पे देखिए वन के साथ भी, टू के साथ भी, थ्री सिक्स नाइन एट सबके साथ हो सकता है ये divide. It means it is a divisor of eighteen. तो फ्रेंड्स ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। जो हमने प्रीवियस टॉपिक किया था प्रीवियस वीडियो में, उससे रिलेटेड मैंने कुछ क्वेश्चन करा दिया है। अब आज का जो नया हमारा टॉपिक है वो है TypesOfSets, मतलब Sets की कितनी टाइप्स होती हैं। सबसे पहली जो हमारी टाइप है वो हमारे पास क्या है, हमारी सबसे पहली टाइप है फाइनाइट सेट। फाइनाइट सेट क्या होता है, अ सेट, जैसे फाइनाइट हमें पता है, फाइनाइट मतलब जिनको हम काउंट कर सकें, ठीक है ना, मतलब जिनकी काउंटिंग पॉसिबल हो, जिनको हम कुछ लेबलिंग कुछ नंबरिंग क्या डिसाइड कर सके। जैसे आपके क्लास में स्टूडेंट होते हैं या पूरे कॉलेज के स्कूल के स्टूडेंट्स लगा लीजिए, या आपके पूरे एरिया के जो भी नेबर्स में लोग रहते हैं आप उनको काउंट कर सकते हो, चाहे सौ हो, लाख हो, दस लाख हो, कितने भी हो, तो हम उसे फाइनाइट सेट बोलेंगे। तो यहाँ पे यही लिखा हुआ है, A set is said to be finite if it consists of only finite number of elements, मतलब जिसमें सिर्फ finite number of elements ही हो तो उसे हम क्या है फाइनाइट सेट बोल देंगे। एलिमेंट्स मतलब उसमें जो एंट्रीज है सिर्फ फाइनाइट ही हो, और its elements can be listed by counting और labelling with the help of natural number. वही जैसे आपने कुछ स्टूडेंट्स आपने अपने कॉलेज के क्या है काउंट करने हैं, तो आप जैसे स्टार्टिंग वाइज स्कूल की स्टार्टिंग वाइज जैसे सबसे पहले हमारी, अ, क्या आता है प्री नर्सरी, फिर नर्सरी आती है, then L के जी, यू के जी, फर्स्ट, फिर उनके सेक्शन वाइज आप क्या काउंट करने स्टार्ट कर दोगे, मतलब आपकी काउंटिंग चलती रहेगी। तो काउंटिंग वन से स्टार्ट होती है, मतलब हम नेचुरल नंबर की लेबलिंग कर सकते हैं, पॉसिबल है। और कहीं ना कहीं वो प्रोसेस टर्मिनेट मतलब ख़त्म भी होता हो, अगर ख़त्म होगा तभी हमारी काउंटिंग फिनिश होगी और तभी हम फाइनाइट बोलेंगे। अगर सेट हमारा ख़त्म ही नहीं होगा, मतलब वो नेचुरल नंबर से भी ज़्यादा हो जाएंगे एलिमेंट, तो आप उसे फाइनाइट नहीं बोलोगे। जैसे मैंने ये दो एग्जांपल लिए हैं, ए सेट क्या है? ए ई आई ओ यू, मतलब क्या है? Collection of all vowels of English alphabet. अब काउंट कीजिए ये कितने हैं, 1 2 3 4 5, मतलब it is finite set. Next B same, चार एलिमेंट्स हैं, फाइनाइट सेट है। तो अब हम नेक्स्ट करने आ रहे हैं, नेक्स्ट टाइप है हमारी infinite set. A set is said to be infinite if it consists of an infinite number of elements और नॉट फाइनाइट, मतलब जिसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो, मतलब जो काउंट ही ना हो सके, इनफाइनाइट हो, जिसका कभी एंड ही ना हो। इनफाइनाइट मतलब याद रखना वो जिसकी कोई एंड ना हो या जिसकी कोई लिमिट ही ना हो, मतलब कभी ख़त्म ही ना हो। और क्या बोल सकते हो, जो फाइनाइट ना हो, नॉट फाइनाइट मीन जो सेट क्या है फाइनाइट ना हो, उन्हें आप क्या कह सकते हो, इनफाइनाइट सेट। जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया है a set of all points in a plane. Plane क्या होता है? थ्री डायमेंशनल, मतलब X plane, Y plane, Z plane. जैसे मैं आपको रफली बता देती हूँ, इस तरह होता है। जैसे आप क्या कह सकते हो, आप, आप अपने रूम के क्या देख सकते हो, जो चारों तरफ दीवार है ना, आप कोई भी एक दीवार के कॉर्नर की तरफ देखेंगे, जो आपका क्या है बिल्कुल स्ट्रेट होगा, आप किसी को भी कोई प्लेन निकल बैठ सकते हो, जो आपके बिल्कुल स्ट्रेट सीधा खड़ा होगा, मतलब ऊपर जो हमारे रूफ से बिल्कुल टच हो रहा होगा उसे आप एक्स पर प्लेन ले लेना, और जो नीचे दो आपके कॉर्नर्स निकल रहे होंगे उसे आप वाई और जेड प्लेन ले लेना। अब देखिए ये तो हमने बाउंड्री लगा दी, हमने एक कमरा फिक्स कर दिया। अगर आप ये कोई फिक्स ना हो, मतलब अनलिमिटेड हो, तो हम इसे थ्री डायमेंशनल प्लेन बोलते हैं। तो ये इसमें मतलब इनफाइनाइट पॉइंट्स होंगे, तो इट मीन्स ये इनफाइनाइट सेट हो गया। सिमिलरली मैं नेक्स्ट सेट ले रही हूँ, X, X belongs to R, R मतलब real number, set of real numbers. कहाँ जीरो से स्टार्ट होकर zero point zero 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 one में से लेने हैं, मतलब इसमें इनफाइनाइट पॉइंट आ जाएंगे, इसमें रैशनल भी आ जाएंगे, इरेशनल भी आ जाएंगे, सभी पॉइंट्स आ जाएंगे। और वैसे मैंने बताया हुआ है, आप याद रखना तीन चीज़ें, सेट ऑफ रैशनल नंबर होता है finite set, set of irrational number होता है infinite set, and set of real numbers also क्या होता है, इनफाइनाइट सेट होता है। नेक्स्ट हमारा क्या आ गया, सिंगलटन सेट। सिंगलटन सेट क्या होता है? Singleton set a set consisting of a single element is called. जैसे सिंगलटन नाम से पता चल रहा है सिंगल, मतलब जिस सेट में सिर्फ एक ही एलिमेंट होगा उसे हम सिंगलटन सेट बोलेंगे। जैसे मैंने कोई सेट ले लिया, इसमें वन है, कुछ भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, ये नेगेटिव पॉजिटिव जीरो कुछ भी आ सकता है। आप याद रखना जो आपके सेट के अंदर एलिमेंट्स होंगे ना, may be any kind of हो सकते हैं, लाइक नेम ऑफ रिवर्स हो सकते हैं, नंबर्स हो सकते हैं, अल्फ़ाबेट्स हो सकते हैं, आपकी कुछ भी, या नेम ऑफ द स्टूडेंट्स हो सकते हैं, नेम ऑफ पर्सनस हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। तो ये देखिए एक्स ए बी इन सब में एक एक एलिमेंट्स है, मतलब ये हमारा सिंगलटन सेट बन चुका है। अब नेक्स्ट सेट देखिए हमारा क्या है, null set, empty set, void set. इन तीनों का मीनिंग सेम है। जैसे नल, एम्प्टी, वॉइड मतलब खाली, एम्प्टी, कुछ भी नहीं है, तो मतलब a set having no element is called empty set. मतलब जिस सेट में कोई भी एलिमेंट ना हो, बिल्कुल खाली हो, उसे आप क्या बोलोगे, नल सेट। जैसे मैंने जो ये एग्जाम्पल लिखे ना, देखो वर्बली फॉर्म में लिखे ना, इट मीन ये सेट बिल्डर फॉर्म में है।
पहले मैंने क्या लेना एक्स, एक्स सच दैट मतलब कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई करते हो। एक तो पॉजिटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर कौन से होते हैं जो वन से स्टार्ट होते हैं, लेस देन वन। हमें क्या कह दिया, कोई एक्स लेस देन वन लेने हैं और एक्स क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है। भाई पॉजिटिव इंटीजर तो वन से तो शुरू होते हैं और वन से आपने बोल दी छोटे लेने हैं, it mean ये सेट क्या हो जाएगा, एम्प्टी। एम्प्टी को हम ऐसे फाइव से डिनोट करते हैं, मतलब इसमें कुछ भी नहीं है, आपका नल सेट है। Next, x belongs to real number and x square plus two is equal to zero. चलो यही सेटिस्फाई कराते हैं हम। X square plus two is equal to zero, x square is equal to minus two. देखो यहाँ पे रियल नंबर्स में बोला है, आपने टेंथ तक अभी तक रियल नंबर्स ही पढ़े हैं, अभी आप प्लस वन में हो गए हो, तो अभी आप नेक्स्ट चैप्टर्स में, नेक्स्ट वीडियोस में हम कॉम्प्लेक्स नंबर्स में पढ़ेंगे। अभी हम सिर्फ रियल नंबर्स की बात करें हैं। X square is equal to minus two, आपको पता है in reals square can't be negative, square कभी नेगेटिव हो ही नहीं सकता। But in complex number, instead of real numbers, in the complex number square of negative number is possible. So friends, keep in your mind, in real numbers square of any square of any number can't be negative, therefore it is empty set हो चुका है। Next, x belongs to real, x square less than zero. अभी हमने बोला था स्क्वायर रियल्स में कभी नेगेटिव नहीं होते, it means इसमें एक्स कोई भी नहीं आएगा। हमें क्या बोला इसमें वो एक्स आएगी, एक तो वो रियल्स होनी चाहिए और एक्स क्या होनी चाहिए, लेस देन जीरो, मतलब जो जिनका स्क्वायर जीरो से छोटा है, स्क्वायर तो कभी भी नेगेटिव होता ही नहीं, जीरो से छोटा मतलब नेगेटिव नंबर ही हो गए। It means ये भी हमारा क्या आ जाएगा, एम्प्टी सेट ही आ जाएगा। अब फ्रेंड हमारा जो नेक्स्ट है सेट वो क्या है, इक्वल सेट। इक्वल Sets क्या होते हैं, दो Sets मतलब two sets A and B are said to be equal if every element of A, मतलब कोई भी आप ए का कोई भी एलिमेंट उठाएँ is a member of B, मतलब वो बी का भी मेंबर हो, मतलब वो बी में भी होना चाहिए। And every element of B is a member of A, कहने का मतलब ए का जो एलिमेंट है बी में भी होना चाहिए और बी का जो हर एक एलिमेंट है ए में होना चाहिए। तब आप क्या लिख दोगे, A is equals to B, मतलब ए और बी दोनों इक्वल Sets हैं। जैसे मैंने ये एग्जाम्पल लिया है, ए मैंने लिए one two three four, B मैंने लिए टू फोर वन थ्री। देखो मैंने वन उठाया, वन बी में भी है, यस है। टू उठाया, टू बी में भी है। थ्री उठाया, थ्री बी में भी है। फोर उठाया, फोर बी में भी है। बी का हर एलिमेंट ए में है, ए का हर एक एलिमेंट बी में है। It means A is equals to B हो गया। फ्रेंड्स यहाँ पे याद रखना, इक्वल Sets में ordered does not matter. Ordered मतलब क्या होता है मैं बताती हूँ आपको। जैसे वन फर्स्ट प्लेस पर है तो इक्वल सेट में ये जरूरी नहीं है कि आपका जो वन है दूसरे सेट में भी फर्स्ट प्लेस पे हो।
फर्स्ट प्लेस पे भी हो सकता है, किसी और प्लेस पे सकता है। बस आपने सिर्फ एक बात याद रखनी है कि इक्वल सेट में ऑर्डर मैटर नहीं करता, सिर्फ एलिमेंट सेम होने चाहिए। जो ए में है वो बी में हो, बी में है वो ए में भी हो, but order does not matter. कहीं पे भी हो हमें कुछ नहीं लेना, चाहे वो फर्स्ट प्लेस पे, सेकंड प्लेस पे, थर्ड प्लेस पे है। जस्ट मैटर क्या करता है, हमारे जितने भी एलिमेंट्स है सेम टू सेम दोनों सेट में होने चाहिए। ये याद रखना, इक्वल Sets में ऑर्डर डज नॉट मैटर। जैसे अब नेक्स्ट देखिए आप, यहाँ पे ए क्या है 1 2 3 4, बी क्या है ए ई आई ओ। देखो 1 ए में तो है बट बी में नहीं है, 2 बी ए में है बट बी में नहीं है, 3 बी ए में है बट बी में नहीं है, 4 बी ए में बट बी में नहीं है। It means ए और बी क्या है, दोनों इक्वल नहीं है, मतलब A does not equals to B. That's why मैंने क्या पाया, A does not equals to B. Next type friends हमारी सिक्स टाइप है, जो लास्ट टाइप है हमारी, वो क्या है, इक्वलेंट Sets. इक्वलेंट Sets क्या होते हैं, two Sets A and B, कोई भी दो Sets है हमारे ए एंड बी, उनको हम इक्वलेंट कब बोलेंगे, if they have same number of elements. मतलब सेम नंबर मतलब जस्ट हमने जितने एक में एलिमेंट है उतने बी में हो। कहने का मतलब ऑर्डर, ऑर्डर मतलब उसमें जितने एलिमेंट है। जैसे मैंने एग्जांपल लिया ए 1 2 3 6, टोटल एलिमेंट्स कितने हैं, मतलब टोटल नंबर ऑफ नंबर मतलब उतने कितने एलिमेंट है। 4 एलिमेंट ए में है, बी में A B C D, B में भी 4 एलिमेंट है। सिर्फ आपने याद रखना है काउंटिंग, मतलब ए के कितने ऑर्डर एलिमेंट है, बी के भी कितने ऑर्डर के एलिमेंट है। जैसे ए में भी 4 है, 4 एलिमेंट है, बी में भी 4 है, तो आप लिखोगे ए इक्वलेंट बी, ये इक्वलेंट का साइन होता है, मतलब ए इक्वलेंट बी है। मतलब यहाँ पे आपके एलिमेंट सेम होने चाहिए और यहाँ पे सिर्फ नंबर ऑफ एलिमेंट सेम होने चाहिए। नेक्स्ट फ्रेंड, हम इन टाइप से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है क्वेश्चन फर्स्ट में, which of this Sets are finite और इनफाइनाइट। सबसे पहले मैं ए सेट से, जो हमें सेट बिल्डर फॉर्म में गिवन है, एक्स सच that x क्या एक नेचुरल नंबर है and x square is equals to 9, तो मैंने ए वाला मैं पार्ट सोल्व करने जा रही हूँ। फर्स्ट पार्ट ए वाला जो मेरा पार्ट है उसके लिए x square mine x square is equals to 9। अभी बताया स्क्वायर हटा के हम क्या लेते हैं, प्लस माइनस थ्री, मतलब जो मेरा ए सेट है उसमें नेगेटिव थ्री और पॉजिटिव थ्री आ गया। देखो अब ए में इन्हें पूछा है फाइनाइट है और इनफाइनाइट, ए में कितने एलिमेंट है 1 2, मतलब जो मेरा ए सेट है वो क्या है हमारा फाइनाइट सेट आ चुका है। नेक्स्ट हम फ्रेंड सेकंड पार्ट सॉल्व करने जा रहे हैं। हमें क्या बोला है, B x belongs to natural number और एक्स क्या इवन, हमें पता है इवन नंबर कहाँ से स्टार्ट होते हैं, because natural number है तो 1 के बाद देखेंगे आप। तो मतलब मेरा जो एक्स है वो 2 4 6 8 10 12 सो ऑन, ये कभी क्या है ख़त्म नहीं होंगे। It means जो मेरा बी सेट आ गया फ्रेंड्स वो हमारा क्या आ गया, बी सेट है जो हमारा वो हमारा आ चुका है इनफाइनाइट सेट आ चुका है। It means अब बी को क्या लिखेंगे, B is infinite set, because इसका एंड नहीं है, इवन नंबर्स बहुत सारे हैं आपके। सो फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करने जा रहे हैं। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, जो दो क्वेश्चन रह चुके हैं। What is the set, what is the set A. A हमें ये गिवन है, पहले मैं ए को लिख लेती हूँ, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, A, A is equals to X, इसमें वो एलिमेंट्स आएंगे such that X belongs to real numbers, एक तो वो रियल नंबर्स है, और X square is equals to nine, two X is equals to four, ये दो कंडीशन सेटिस्फाई करता होगा। पहले मैं X square is equals to nine, जो तो आपको पता है एक्स की वैल्यू प्लस माइनस थ्री आ चुकी है। अब इसको सॉल्व करें, two X is equals to four, मतलब X is equals to four by two. यहाँ से हमारी एक्स की वैल्यू माइनस थ्री और थ्री आ रही है, और यहाँ से हमारी एक्स की वैल्यू टू आ रही है। ऐसा कौन सा नंबर है जो इन दोनों को कंडीशन को सेटिस्फाई करे, because इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करता रियल नंबर ही यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे एक्स की वैल्यू माइनस थ्री थ्री आ रही है, यहाँ पे टू, इन दोनों में कोई भी कॉमन नहीं है, ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं है जिसका स्क्वायर करे पे नाइन आए और टू के साथ मल्टीप्लाई करने पे फोर आए। It means ये हमारा क्या हो गया, एम्प्टी सेट। देयरफॉर आप ए को क्या लिखेंगे, A is a empty set. ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन, हमें क्या गिवन है, हमें लिखा हुआ है are the following pairs Of Sets equal, give reason. हमें दो सेट जो हैं और एक ए एक बी। पहले मैं ए को लिख लेती हूँ। ए मेरे को गिवन है वन टू, मतलब ये फाइनाइट सेट है, दो एलिमेंट है। बी में क्या है, X such that X is solution, मतलब जो इन क्वेश्चन को सेटिस्फाई करता होगा वो वैल्यूज ही बी में आएंगी। हम इसी क्वेश्चन को चलो सोल्व कर लेते हैं। इसको जब आप सोल्व करोगे तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा, ये तो आपको आता ही होगा बाय फैक्टराइजेशन मेथड। इसमें से x common निकाली, यहाँ पे x रह गया प्लस वन, इसमें से टू कॉमन निकाली x plus one, दोनों में से x plus वन कॉमन निकाल लीजिए, यहाँ पे x plus two is equals to zero, मतलब x की वैल्यू माइनस वन और टू आ गई। मतलब जो आपका b set है वो माइनस वन और टू, माइनस टू आ चुका है। अभी मैंने आपको पीछे क्या बोला था, इक्वल सेट में क्या है, जितने जो एलिमेंट इसमें है, मतलब ए का हर एक एलिमेंट बी में होना चाहिए और बी का हर एक एलिमेंट ए में होना चाहिए। तो अब देखिए ए में वन है बट बी में नहीं है, ए में टू है बट बी में नहीं है। सिमिलरली बी में माइनस वन है, ए में नहीं है, और बी में माइनस टू है, वो नहीं है। आपके सारे के सारे एलिमेंट ए के बी में और बी के, अगर आपको एक भी एलिमेंट, जैसे मेरे को पहला एलिमेंट ही मिल गया कि ए का वन बी में नहीं है, तो आप लिख दोगे A not equals to B.
It means हमारा जो आंसर क्या है, A does not equals to B. So friend, जो आज हमारा आज का टॉपिक था वो यहीं पर ही कंप्लीट हो चुका है। हमने छः TypesOf Sets कर लिए। फाइनाइट सेट जिसमें एलिमेंट फाइनाइट होते हैं, इनफाइनाइट जो फाइनाइट ना हो, सिंगलटन जिसमें सिर्फ सिंगल एलिमेंट हो, नल सेट है जिसमें कोई भी एलिमेंट ना हो, खाली हो, एंड लास्ट हमने दो किए थे इक्वल सेट, मतलब जितने पहले सेट के एलिमेंट है दूसरे सेट में हो और दूसरे सेट के एलिमेंट पहले में हो, but order does not matter here. यहाँ पे याद रखना ऑर्डर मैटर नहीं करते। लास्ट इक्वलेंट सेट्स मतलब हमारे जितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स ए में है उतने बी, मतलब सिर्फ काउंटिंग देखनी है कि चार है तो चार है, पाँच है तो पाँच है, छः है तो छः है। ठीक है फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक यही कंप्लीट होता है। अगर फ्रेंड्स आपको सेट से रिलेटेड टॉपिक की वीडियोस अच्छी लग रही हो तो please please like to this video and share with your friend. Thank you friends.